अब आप यहाँ पे ध्यान दो, जाने अनजाने ये वाली गलती आप अपनी गाड़ी में बार बार कर रहे हो।
फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग अपने बाइक, स्कूटर या फिर कार को धोने के लिए जो हेयर शैम्पू होता है, जो बालों वाला शैम्पू होता है, उसे यूज़ करते हैं। बहुत सारे जो detergent पाउडर होता है, जो बॉडी wash शैम्पू होता है, जो डिश washing लिक्विड वगैरह होता है, इन्हें यूज़ करते हैं। काफ़ी समय तक मैं भी इनसे ही अपनी गाड़ियों को धोया करता था, लेकिन अब मैं इसे यूज़ नहीं करता हूँ। देखो, इसके ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च किया और आगे इस वीडियो में आपको इसके बारे में जो पॉइंट्स बताने वाला हूँ इतने डिटेल में इस टॉपिक के बारे में आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा, तो वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आपको ये जानने को मिलने वाला है कि जो हेयर शैम्पू होता है उससे हमें किन गाड़ियों को धोना चाहिए, किन्हें नहीं धोना चाहिए, कब धोना चाहिए, कब नहीं धोना चाहिए, कितने दिनों के बाद अगर हम लोग हेयर शैम्पू से धोते रहेंगे तो नुकसान होगा और कब नुकसान नहीं होगा, ये सब मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूं। साथ ही घर पे अपनी गाड़ियों को धोने के लिए मैं जिन भी प्रोडक्ट्स का यूज़ करता हूं, जैसे कि हाई प्रेशर वॉशिंग मशीन हो गया, बाइक और कार का शैम्पू हो गया, माइक्रोफाइबर क्लॉथ हो गया, इन सब का जो बाइंग लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो वहां पे जाकर आप इन्हें परचेस कर सकते हो। और कार शैम्पू को आप अपने बाइक या स्कूटर में भी यूज कर सकते हो। साथ ही एक अच्छा मौका आपके लिए ये भी है, क्योंकि अभी ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल जो है वो अमेजॉन में शुरू होने वाला है, तो बाइक और स्कूटर के बहुत सारे प्रोडक्ट्स को मैंने शॉर्टलिस्ट किया है जो कि आप खरीद सकते हो, सस्ते दामों में यूज भी कर सकते हो, तो इनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। चलिए अब हम लोग टॉपिक में वापस आते हैं। तो देखो, सिंपल सी बात यह है कि जो बालों का शैम्पू होता है, जो गाड़ियों का शैम्पू होता है, इनका केमिकल कॉम्पोजिशन पूरी तरह से सेम नहीं होता है। इसके ऊपर मैंने रिसर्च किया है, तो जो रिसर्च का रिजल्ट आया पहले मैं आपको वो बताता हूं। अगले एक से लेकर डेढ़ मिनट तक मैं थोड़ा टेक्निकल बात करूंगा, फिर अपने तरीके से जो अपना तरीका मेरा है आसान लफ्ज़ में समझाना, उसमें समझाऊंगा, ठीक है। तो देखो, बेसिकली मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो हेयर शैम्पू होता है और जो व्हीकल शैम्पू होता है, वहां पे सोडियम लॉरेथ सल्फेट, इसके अलावा साइट्रिक एसिड, इसके अलावा कोकामाइडोप्रोपाइल बीटेन, ये तीनों चीज दोनों तरह का जो शैम्पू होता है वहां पे प्रेजेंट होता है। डिफरेंस कहां पर आता है आप समझो, मैं केमिकल कॉम्पोजिशन की यहां पे बात कर रहा हूं। तो देखो, जो लॉरेथ 6 होता है ये गाड़ियों के शैम्पू में तो प्रेजेंट होता है, लेकिन बालों के शैम्पू में प्रेजेंट नहीं होता, क्योंकि लॉरेथ 6 से क्या होता है कि बालों को नुकसान होता है, गाड़ियों को फायदा होता है, तो ये सिर्फ गाड़ियों के शैम्पू में प्रेजेंट होता है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि PEG7 जो हमारा ग्लिसरीन कोकोएट है, ये भी गाड़ी के शैम्पू में प्रेजेंट होता है, बालों के शैम्पू में प्रेजेंट नहीं होता। आप इस बात का ख्याल रखें। उल्टा बालों के शैम्पू में क्या हो जाता है कि PEG7 के जगह में PEG45 present होता है। ये सारी बातें इतने डिटेल में आपको कोई नहीं बताएगा, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। साथ में आपको यह भी बताना चाहूंगा कि गाड़ियों का जो शैम्पू होता है वहां पे सोडियम बेंजोएट ये प्रेजेंट होता है, जबकि बालों के शैम्पू में इसके जगह में सोडियम सल्फेट है वो प्रेजेंट होता है। दोनों में केमिकल कॉम्पोजिशन में बहुत ज्यादा डिफरेंस, आप इस बात को समझो। साथ ही मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि जो कि गाड़ियों के लिए जरूरी होता है एक केमिकल जो कि गाड़ियों के शैम्पू में होता है, वो होता है पोलाई क्वाटेरेनियम 7, ये भी सिर्फ और सिर्फ गाड़ी के शैम्पू में प्रेजेंट होता है। तो जस्ट मैंने आपको कुछ एग्जांपल शो किया जो वो लोग कहते हैं कि भाई गाड़ी को धोना ही है, गाड़ी को चमकाना ही है, चाहे सस्ता वाला एक रुपया दो रुपया वाला जो हमारा बालों का शैम्पू उससे कर लो, क्या फ़र्क पड़ता है? फ़र्क पड़ता है क्योंकि इनका केमिकल कॉम्पोजिशन बिल्कुल सेम नहीं होता है। इनमें क्या होता है, बालों के शैम्पू में क्या होता है कि ये ज़्यादा एसिडिक होता है, इसमें ज़्यादा अल्कलाइन होता है, जो पीएच का मात्रा है वो भी ज़्यादा होता है। चलो ज़्यादा टेक्निकल नहीं जाते, आपकी मतलब की बात मैं आपको बताता हूँ। सिंपल सी बात यह है कि जब अगर आप बालों वाले शैम्पू से लगातार अपनी गाड़ियों को धोते रहते हो, उससे क्या होता है कि आप गौर करना कि गाड़ी धोने के बाद अगर आप सरफेस पे पेंट पे गौर करोगे तो वहां पे व्हाइट कलर के या ग्रे कलर के छोटे छोटे जो धब्बे हैं वो शैम्पू के रह जाते हैं। कई बार बहुत ज़्यादा पानी मारने के बाद भी वो नहीं जाते हैं। इसके अलावा बालों के शैम्पू से ये भी हो जाता है कि गाड़ियों का जो ऊपर में लेयर होता है, जो क्रीमी लेयर होता है, जो पेंट होता है, वहां पे जो वैक्स प्रेजेंट होता है वो भी बालों का शैम्पू बाहर निकालते रहता है। क्योंकि वो बना ही है बालों के लिए, तो बालों से भी वैक्स को बाहर निकालता है, तो वो क्या करता है, गाड़ियों का जो सरफेस होता है वहां से वो जो वैक्स है लेयर है इसे बाहर निकाल देता है। इसके अलावा जो हमारे गाड़ियों के पेंट होते हैं वो एक लेयर में नहीं होते, layer by layer by layer by paint होते हैं। बालों के शैम्पू के वजह से ये जो हमारे गाड़ियों के पेंट का जो अपर लेयर होता है वो लेयर जो है वो हटते जाता है, जिससे आप गौर करना कि कुछ कुछ जगह पे जो गाड़ियों में वो फेड होते जाते हैं, वो कलर मैं आपको बताना चाहूंगा। साथ ही बालों के शैम्पू से ये भी हो जाता है कि अगर आप धोगे, चाहे आप गाड़ी का शैम्पू यूज करो, बालों का शैम्पू यूज करो, गाड़ी को साफ तो दोनों करेगा, नो डाउट, इसमें पूरी सच्चाई है। लेकिन फर्क कहां पे आता है, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, थोड़ा सा हट के मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि आपको एक रेस्टोरेंट में खाना खाना पसंद है, आप बार बार सिर्फ वहीं जाते हो और वहीं खाते हो, आपको बोलते हो यहाँ बेस्ट है, लेकिन कभी अगल बगल वाले रेस्टोरेंट से आप ट्राई करना कि भाई टेस्ट में क्या डिफरेंस आता है। सेम शैम्पू के साथ भी होता है। आप तो हमेशा से बालों वाला शैम्पू यूज करते हो, यहाँ पे नुकसान ये आ जाता है कि जब बालों वाले शैम्पू से आप गाड़ी को धोते हो और उसके बाद गाड़ी को चलाते हो तो आप देखना कि एक या दो राइड और ड्राइव के बाद ही, चूंकि अपर का वैक्स लेयर है ही नहीं, तो ये क्या करता है कि ज़्यादा जल्दी जल्दी डस्ट को, डेब्रिस को, गंदगी को हमारे जो सरफेस है वहां पे अट्रैक्ट करता है। यानी कि आप धो दोगे चमक तो जाएगा, लेकिन ये ज़्यादा जल्दी गंदा भी हो जाता है। लेकिन कभी आप ट्राई तो करके देखो, जो हमारा कार वाला शैम्पू होता है, जो बाइक वाला शैम्पू होता है, वहां पे बहुत लंबे समय तक आपको देखना कि ये डस्ट को, डेब्रिस को, जो धूल गंदगी को वहां पे जमा नहीं होने देता है, तो ये भी आपको फर्क देखने को मिलता है। तो देखो कुछ बेसिक डिफरेंस मैंने आपको समझा दिया जो दोनों तरह के शैम्पू में देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पे आपके पास दो चॉइस है। पहला चॉइस मैं आप पे छोड़ देता हूं, मैं वो चीज फोर्स नहीं करने वाला हूं, मैं ये नहीं बोलूंगा कि भाई पैसे लगाओ, जस्ट मैंने आपको डिफरेंस बता दिया, तो चॉइस आपका है। अगर आप चाहो तो जो कार वाला, बाइक वाला शैम्पू है उसे खरीद के यूज कर सकते हो, ये चॉइस मैं आप पे छोड़ता हूं। जो सेकंड चॉइस है ये मैं आपको देने वाला हूं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो मैट फिनिश कलर वाली गाड़ियां आती है उन पे अगर आप बालों का शैम्पू लगाते हो तो बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। लेकिन आप उन गाड़ियों में यूज़ करते हो जहां पे ग्लॉसी फिनिश है, ठीक है, और चमक वाला फिनिश होता है, पेंट अगर उस तरह का यूज़ किया गया है और वहां पे अगर आप बालों वाले शैम्पू को यूज़ करते हो तो आपको फर्क देखने को मिलेगा। उन पे ज़्यादा नुकसान होता है। मैट फिनिश में जो हेयर शैम्पू है वो कम नुकसान करते हैं। यहाँ पे मैं आपको ये भी राय देना चाहूँगा कि ठीक है, अगर आपको पैसे नहीं खर्च करने मत खर्च करो, लेकिन आप फ्रीक्वेंटली यानी कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि दो दिन, चार दिन, पाँच दिन या हर सात दिन, हर सप्ताह में एक बार जो बालों के शैम्पू से गाड़ी को धोते हैं, ये गलती आप मत करो। चलो पैसा नहीं खर्च करना मत खर्च करो। अगर आपको बालों के शैम्पू से wash करना ही है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एक महीने में एक बार अगर आप यूज़ करोगे तो चलो ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। बाकी टाइम पे आप वाटर wash कर सकते हो, पानी से धो सकते हो, वो ठीक रहने वाला है। लेकिन अगर आपको बालों का शैम्पू यूज़ करना ही है तो मेरी तरफ से रिकमेंडेड होगा कि वन मंथ में एक बार अच्छी तरह से धो दो, सब कुछ साफ कर दो, Polish वगैरह कर दो, आपका काम चल जाएगा। ज़्यादा फ्रिक्वेंटली बालों के शैम्पू को अपने गाड़ियों में यूज़ मत करो, आप फर्क दिखेगा। और जब आप दोनों तरह के शैम्पू यूज़ करोगे तब आपको मालूम चलेगा कि हाँ भाई सच बात है कि जो कार वाले शैम्पू होते थोड़े महंगे तो होते हैं, जो बाइक वाले शैम्पू महंगे तो होते हैं, लेकिन इनका रिजल्ट भी बेहतर होता है। ये तो खैर मैं आपका चॉइस पर छोड़ना चाहूँगा। जस्ट मैंने जो रिसर्च किया वो मैंने आपके साथ शेयर किया, मेरा जो एक्सपीरियंस है वो मैंने आपके साथ शेयर किया। उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको इसके बारे में बहुत अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.